राघव का मैंने डाउट भेजा था। अभी क्लास ज़्यादा लंबी क्लास रहेगी नहीं है, एक क्वेश्चन करेंगे उसके बाद आप पूछ लीजिएगा राघव। माइनॉरिटी इंटरेस्ट में एबनॉर्मल लॉस, ठीक है, अभी एक हम पहले ये वाला कर लेते हैं, फिर आपका एबनॉर्मल लॉस वाला भी डाउट ले लेंगे, ठीक है राघव। चलिए, एक सब बोल रहे थे कि सर इसके अंदर आप करवा रहे हो पुराने बैलेंस शीट से, तो नई बैलेंस शीट से भी, तो आपके सामने बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, तो इसी क्वेश्चन के जो ये बैलेंस शीट है इसी बैलेंस शीट को उतारना है आपने, बन गई नई बैलेंस शीट, क्योंकि हम इन दोनों डिजिट को ही तो मर्ज करने वाले हैं जो यहाँ गिवन है। तो मैं पहले इसी बैलेंस शीट को उतार लूंगा, एक आसान तरीका मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो इस बैलेंस शीट में मैंने करंट लाइबिलिटी तक मैं पहुंच चुका हूं। आगे क्या है हमारा देखते हैं कंटिन्यू में, मैंने एक बना लिया है सामने, क्वेश्चन नंबर आपके बुक का सिक्स ही है ये। एसेट्स की बात करते हैं। अच्छा ट्रेड पेबल रह गया इसमें, ए पार्ट ट्रेड पेबल, ठीक है। आ जाइए, अब हम आ जाते हैं दूसरे नंबर, टोटल आएगा पहले तो, टोटल, फिर आ जाते हैं नंबर टू पे जो कि हमारा है एसेट। सर अब जो लिखा है यहाँ एज इट इज उतार लेंगे। Non current assets number one, non current assets कैसे लिखा है नंबर वन, ठीक है, नॉन, कुछ मैं ना शॉर्ट फॉर्म भी यूज करूंगा। एसेट्स, इसके अंदर सर है फिक्स एसेट्स। अब फिलहाल ये पुराने लैंग्वेज है, तो अब ये फिक्स एसेट्स की जगह पे आ जाता है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। जिसके पास नई बुक होगा उसमें आ चुका होगा, तो मैं वही लिखता हूँ नए पैटर्न के हिसाब से। आ, ए पार्ट, पी, पी और ई, ठीक है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। इसमें फ्री होल्ड प्रोमिसेस है, लीज है, लैंड एंड बिल्डिंग है, तो इसके लिए ना मैं नोट बनाना पसंद करूंगा, मैं सीधा लिख लूंगा, ठीक है, मैं नोट बना के तो डायरेक्ट लिख लूंगा क्योंकि वैसे नहीं लिख रहा मैं। अब बी पार्ट कर लेते हैं, current investment, non current investment, और ये नहीं आएगी क्योंकि ये क्या है हमारा शेयर से, मैंने बना लिया है, ऑल्दो आएगा नहीं लेकिन मैंने बना लिया। करंट एसेट्स में inventory, trade receivable, debtor, cash, ठीक है। तो अब इसके बाद आ जाता है हमारा नंबर टू। सर नंबर टू किसका रहता है? Current asset. Sir current assets में क्या रहेगा बताओ? नंबर ए, Number B T R लिख देते हैं, ठीक है। Number C cash and cash equivalent नहीं लिख पा रहा मैं, समझ में आई बात आपको? चलिए इसके एडजस्टमेंट को करेंगे, और जो एडजस्टमेंट माइनॉरिटी इंटरेस्ट ये रिजर्व रिजर्व यहाँ पे करूँगा थोड़ा खिचपिच हो सकता है, या नए पेज पे कर लो उसको, नए पेज पे कर लेते हैं। चलिए तो हम सिर्फ वर्किंग नोट वाला पार्ट नए पेज पे, फिर वापस यहाँ पे टोटल कर लेंगे आके। तो सर नए पेज पे कर रहे हैं तो क्वेश्चन भी होना जरूरी है, तो ले लेते हैं क्वेश्चन, इंपोर्ट कर लेते हैं, और ये रहा हमारा क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन में क्या कहता है? कहता है at the date of acquisition. Acquisition मतलब क्या होता है मुझे समझ नहीं आ रहा। एक्विजिशन मतलब जिस दिन कंपनी को शेयर्स को कुछ भी खरीदा गया है। At the date of acquisition Moti of 2000 share Chhoti limited. तो आप ध्यान से देखोगे तो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट में ये है मोटी और ये है छोटी। तो मोटी ने खरीदा है किसको? छोटी को। तो मोटी ने 2000 शेयर एक्वायर कर रखे हैं। किसके एक्वायर कर रखे हैं 2000 शेयर? और उसके लिए उसने पेमेंट कर रखा है पच्चीस हजार रुपए। और सर छोटी के पास देखें तो शेयर कितने हैं, तो कह रखा है कि इसके पास तीस हजार, तो दस के हिसाब से देखा जाए तो छोटी के पास तीन हजार शेयर थे। इसका मतलब हमने तीन में से सिर्फ दो हजार खरीदे। तो परसेंटेज पूछूँ तो कैसे निकालोगे सर? दो हजार डिवाइडेड बाय इनटू में सौ, कितने परसेंट? सेवेंटी नहीं, ओके sixty six point six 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 percentage आ गया। इसको साधारण शब्दों में वन बाई सिक्स भी कहा जा सकता है, ठीक है। ये हम पहले एक इंटरनली अपने दिमाग में सारी कैलकुलेशन बिठा रहे हैं ताकि हम जब करें तो बहुत जल्दी हो जाए। कहता है later the company undistributed surplus and reserve पांच हजार none of have distributed since acquisition. कहता है यहाँ पे हमारा पांच हजार रुपए का ऐसा था जो कि हमारा अनडिस्ट्रीब्यूटेड क्या था, रिजर्व। दोबारा लाइन पढ़ देता हूं। कहता है द लेटर कंपनी, लेटर का मतलब है कंपनी खरीदने के बाद, had undistributed surplus and reserve five thousand none of which have been distributed since acquisition. मतलब जो इसके पास है कंपनी के पास सरप्लस, तो देखिए कंपनी के पास, चलिए ये आ गया इस सरप्लस में पाँच हज़ार ऐसा है जिसको डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं किया गया, यही बात कह रहे हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हम सारा माइनॉरिटी इंटरेस्ट जो चीज़ें करते थे वो देख लेते हैं हम फटाफट से। तो सर माइनॉरिटी इंटरेस्ट वगैरह की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखा जाए हमारा शेयर कैपिटल की बात करते हैं पहले। सर शेयर कैपिटल की अगर आप बात करोगे तो शेयर कैपिटल कितने लोगों में जाएगा? दो लोगों में जाएगा। एक जाएगा आपका holding company के हिस्से में, एक जाएगा माइनॉरिटी के हिस्से में। तो शेयर कैपिटल जो है एक्चुअल वो था हमारा टोटल तीस हजार, जिसमें क्वेश्चन ने कह दिया कि भाई होल्डिंग का हिस्सा रहेगा सिर्फ और इसका रहेगा दस हजार। अब बात कर लेते हैं हम कंटिन्यू में reserve and surplus. Reserve and surplus की बात करते हैं तो रिजर्व के सबसे पहले बात कर लेते हैं एंड सरप्लस दोनों। इसके पास दोनों है, जनरल रिजर्व भी है और सरप्लस भी है। अनडिस्ट्रीब्यूटेड किसकी बात करता है कि सरप्लस नहीं, दोनों सरप्लस भी रिजर्व भी, दोनों मिला के पाँच हजार है। अब none of which have been distributed since acquisition, acquisition से मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड किया ही नहीं गया है, तो पाँच हजार है। तो सर पाँच हजार में देखा जाए तो हमें एक बात तय करना होगा कि रिजर्व का कितना पार्ट है और सरप्लस, क्योंकि रिजर्व एक अलग पार्ट है हमारा, और या तो फिर हो सकता है कि ये पूरे नेम का बोल रहा है कि इसके अंदर कितना पार्ट हो हमारा पाँच हजार, समझिएगा बात को आपको। तो हमें रिजर्व का पार्ट अलग करना है और सरप्लस का अलग करना है, या फिर आप सिंपली किसी एक को भी कंसिडर कर सकते हो। तो रिजर्व और सरप्लस को अगर अलग करेंगे तो भाई इनका रेशियो में ही अलग कर देंगे हम। तो रेशियो क्या है, छः नौ, टू इस टू थ्री, तो टू इस टू थ्री जो रेशियो बन के आया इसी में अलग अगर करा जाए इस पाँच हजार को तो कितने आएँगे, पाँच, तो दो हजार और एक हजार, तो ये रहेगा कुछ प्रपोर्शनेट दो हजार और तीन हजार। चलिए तो प्रपोर्शनेट जो रहेगा वो रहेगा दो हजार और तीन हजार। तो पहले तो इसको ऑब्जर्व करिए, आप बातों को समझिए, इसको बताइए क्लियर है ये बात, कोई दिक्कत? हमने इसको उस प्रपोर्शनेट में ले लिया। कहता है कि ये पाँच हजार रुपये जो है ना वो अनडिस्ट्रीब्यूटेड है और ये कंपनी खरीदने के बाद कमाया गया है। मैं दोबारा पढ़ देता हूं, the date of acquisition Moti two thousand share in the Chhote limited, उसके बाद लेटर कंपनी अनडिस्ट्रीब्यूटेड रिजर्व, उसके बाद कंपनी ने पाँच हजार रुपए का ऐसा रिजर्व है जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड रहा, यानी सिंपल कहना चाहता है कमाया। इसके पहले का हमारा क्वेश्चन थोड़ा सा कट गया, देखो डेट क्या है हमारा, एक बार दिखाना बुक।
तो सर इससे पहले का अगर हम डेट की बात करें ना तो कंपनी का डेट गिवन नहीं है, किस दिन खरीदा है नहीं गिवन, किस दिन खरीदा है हमारा नहीं गिवन है, तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पे हमें रिजर्व को दो पार्ट में बांटना होगा, देखते जाइएगा। मैं इसको थोड़ा और नीचे कर देता हूँ ताकि थोड़ा अच्छे से हो पाए। पहले इसको देखिए, आपको समझ में आया या नहीं आया, नहीं तो आगे बढ़ने का फायदा नहीं है। अब यहाँ पे दो बातें होंगी सर। सर क्या दो बातें होंगी? दो पार्ट क्या होगा? अरे सर दो पार्ट होगा यहाँ पे। एक तो बात करेंगे हम प्री और एक बात करेंगे, एक बार प्री और पोस्ट जल्दी जल्दी बता दीजिए आप क्या होता है, ओरली बताइए प्री क्या होता है। मतलब जिस दिन खरीदा था उससे पहले, यानी जिस दिन बिक रहा है, सारी मेहनत किसकी? उसी की, सब्सिडरी की। और पोस्ट सारी मेहनत दोनों की। पोस्ट वाला जो प्रॉफिट होता है उसे कहां कहां लिखते हैं बताओ? होल्डिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बताना, तो होल्डिंग के रिजर्व में ऐड हो जाता है। लेकिन प्री वाला प्रॉफिट क्या होल्डिंग के रिजर्व में ऐड होता है? नहीं होता। ठीक है, तो सबसे पहले तो बताइए हमारा, अब प्री में भी दो पार्ट आ जाएंगे, क्या क्या सर दो पार्ट आ जाएंगे यहाँ पे? दो तो दो पार्ट क्या क्या आ जाएंगे सर? एक तो होगा हमारा नहीं रिजर्व, मतलब कि एक होगा रिजर्व और एक होगा, मैं पूरा डिटेल में ले रहा हूं, इसके भी दो पार्ट आ जाएंगे। और एक पहले ये बोलिए, ये समझ में आया? इसके बाद रिजर्व के अंदर दो लोगों का हिस्सा। और अगर मैं बात करता हूं सर कि आप इतनी देर से जो समझा रहे हैं तो ये है कितने का, तो सर रिजर्व है हमारा टोटल 6000। होल्डिंग का देखना है ना, 6 है ना, 15 कहाँ है सब्सिडरी का, और प्लस 9000। अब आपको पता है कि कुछ ऐसे रिजर्व हैं 2000, ये अनडिस्ट्रीब्यूटेड है पुराने क्वेश्चन में जो लाइन कहता है, बुक दिखाओ, क्वेश्चन आपके सामने भी है। तो क्वेश्चन में इसने कह दिया था the later company undistributed surplus reserve पाँच हजार रुपए none of has been distribution since acquisition. जिस दिन एक्विजिशन किया गया था तब डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया गया था। तो आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूँ रिजर्व का, तो रिजर्व के हिस्से में कितना गया हमारा? दो हजार। रिजर्व के हिस्से में कितना गया? दो हजार रुपए, ये वाला है ना दो हजार। और सरप्लस के हिस्से में कितना चला गया हमारा? तीन हजार रुपए। तो ये जो है अनडिस्ट्रीब्यूटेड है, पुराने हैं, तो ये कौन से वाले माने जाएँगे? प्री या पोस्ट? प्री माने जाएँगे ये वाले। ये वाले कौन से माने जाएँगे हमारे? तो सर प्री के अंदर देखा जाए ना, तो प्री के अंदर रिजर्व है हमारा, ये तो मुझे लगता है ये जगह भी कम पड़ जाएगा, और सरप्लस है तीन हजार। तो सर पोस्ट में क्या बचेगा? तो अगर ये छह था, दो यहाँ, तो पोस्ट में आ जाएगा। और आ, अगर आप बात करते हैं तो पांच, तो ये कितने आ जाएँगे? क्या करा जाए, इसको ऊपर ले जाया जाए, है ना। इस क्वेश्चन की ज़्यादा ज़रूरत तो है नहीं हमें। चलिए, मतलब ये तो समझ में आ रहा है हमें, ये, ये मेनली फोकस रखना है, इसलिए मैंने इसे ऊपर कर दिया। अब रिजर्व में भी दो लोगों का हाथ और सरप्लस में भी दो लोगों का हाथ। अब मुझे बताइए रिजर्व कितने लोगों में बटेगा? एक होल्डिंग में जाएगा, एक सब्सिडरी में, ये सेम हाँ एमआई में जाएगा, एमआई लिख देते हैं सब्सिडरी की जगह पे एमआई, ये मार्कर, और ये सेम होल्डिंग में जाएगा और एमआई में जाएगा, और ये भी सेम होल्डिंग में और एमआई, और ये भी होल्डिंग में और एमआई, सब इसी में जाने वाला है। तो सर ये कितने कितने बटेंगे वो भी देख लेते हैं। तो दो हज़ार में से क्या पार्ट बोला था? वन सिक्स, वन सिक्स निकाला था ना हमने, तो वन सिक्स दो हज़ार का निकालो क्या आएगा? तीन सौ तैंतीस, नहीं ज्यादा आएगा, तेरह सौ तैंतीस आना चाहिए। हाँ one by six, sixty six percent होता है, कुछ और होता है, कैलकुलेटर मेरे पास दिख नहीं रहा। ये वन बाई थ्री होगा ना, तो वन बाई थ्री तो three thirty three point three three हो जाता है, टू बाई थ्री होगा ये। आप एक बार कर लो उसको, परसेंटेज को डिवाइड कर लो, छियासठ डिवाइडेड बाई सौ, ये होगा टू बाई थ्री होगा। हाँ टू बाई थ्री करना, सिक्सटी सिक्स आ रहा है। हाँ तो सिक्सटी सिक्स ही हो गया ना, हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करोगे, ठीक है। अब इसका टू बाई थ्री करो। भाई कुछ बच्चों को ये जो मैं कर रहा हूँ ना, हो सकता है समझ में ना आए। जिन बच्चों को समझ में ना आए तो कैलकुलेटर में पूरा sixty six point six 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 percentage तक कर दो। तब भी ना समझ में आए तो सर सिंपल सी बात है, हमारे पास दो और तीन का रेशो है ना, रेशो कितना है हमारा टू इज टू या वन, वन, हाँ शेयर का दो हमारे पास एक उसके पास, टू इज टू वन में बांटिए, बात खत्म है ना, तो वही आ जाएगा अल्टीमेटली टू बाई थ्री आ जाएगा। बताइए कितना आ गया, यही आ रहा है ना तेरह सौ तैंतीस, हाँ तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री इसको छोड़ते हैं, और ये आ जाएगा छः सौ सड़सठ कर देते हैं इसको। कोई दिक्कत सर? इसके बाद इसका भी कर दीजिए, तो इसका भी टू बाई थ्री कर देते हैं, तो थ्री इसका आ जाएगा दो हज़ार और एक हज़ार। चलिए अब इसका कर लेते हैं छब्बीस सौ छियासठ और इसका तेरह सौ चौंतीस है ना, तेरह सौ चौंतीस और इसका चार हजार, इसका चलिए यहाँ तक तो हम पहुँच गए। देखिए हालाँकि ये देखा जाए तो मैंने थोड़ा लेंदी प्रोसेस करा है, इसी को मैं शॉर्ट भी करके दिखाऊंगा। आज मेरा मेन मकसद यही है कि सर आप इतने लेंदी कर रहे हो, हमारे एग्जाम में थोड़ी इतना दिमाग चलेगा, कुछ शॉर्टकट भी तो होना चाहिए, ठीक है। अब जोड़ते जाएंगे। प्लीज़ एक्सप्लेन अगेन, क्या एक्सप्लेन करना है बताइए सर। मुझे रिजर्व एंड सरप्लस की एलोकेशन समझ नहीं आई। रिजर्व एंड एलोकेशन का चलिए बता देते हैं। तो सिंपल सी बात है, हमारे बैलेंस शीट में, और बैलेंस शीट में हमारा कौन छोटी अगर छोटी की बात करें तो छोटी के बैलेंस शीट में ये पार्ट है हमारा रिजर्व का और ये पार्ट है सरप्लस का। अब इसमें से उसने कहा था क्वेश्चन में कि पाँच हजार रुपये वाला जो हिस्सा है वो दोनों का अनडिस्ट्रीब्यूटेड है और वो प्री है, इसका मतलब तो सर पाँच हजार में रिजर्व भी जुड़ा हुआ है और सरप्लस भी जुड़ा हुआ है। तो रिजर्व और सरप्लस का रेशो देखा जाए तो क्या आ जाएगा हमारा थ्री इज टू, तो इसको मैंने थ्री इज टू टू में बांट दिया तो एक के हिस्से में आ गया दो हज़ार और एक के हिस्से में आ गया तीन हज़ार। मैंने आगे क्या किया, इसको प्री को अलग कर दिया, पोस्ट को अलग कर दिया। प्री में दो हज़ार, तीन हज़ार और पोस्ट में बच गया दो हज़ार। अगर छह हज़ार में से माइनस करोगे तो चार हज़ार, क्योंकि छह हज़ार था ना, छह में से माइनस करोगे चार और नौ में से माइनस करोगे तो छह, ये आ गया। फिर इसको हमने रेशियो में बांट दिया। सर रेशियो हमारा टू इस टू वन का है क्योंकि दो हज़ार हमारे पास है और एक हज़ार उसके पास है, तो एम आई और एच में बांट दिया। अब प्री की बात कर लेते हैं हम। अब हम कैलकुलेशन पे आ जाते हैं, ठीक है, समझ में आ गया आपको? मैं कैलकुलेशन की बात कर लेता हूं, समझ में आ गया या नहीं आया अभी? आ गया, ओके। अब आ जाते हैं हम इसके ऊपर। सर इसके अंदर अब बात करते हैं हम, होल्डिंग ने, कंपनी ने क्या खरीदा? इक्विटी शेयर खरीदा, रिजर्व खरीदा और सरप्लस खरीदा। कौन से वाला खरीदा सर? सारा प्री वाला। तो इक्विटी शेयर तो बता ही दिया था कितने, बीस हजार। प्री वाला इसने रिजर्व खरीदा कितने, और प्री वाला सरप्लस खरीदा इसने, है ना, यही है ना प्री वाला। पोस्ट वाला पार्ट तो उसी के रिजर्व में जुड़ जाता है, वो हमारा गुडविल या कैपिटल रिजर्व निकालने के काम ही नहीं आता। तो टोटल कितना पेमेंट किया, बाईस तेईस हजार। कहां दे रखा है, क्या दे रखा है प्री और पोस्ट? आ आंसर है वो क्वेश्चन, हाँ है वो सॉल्यूशन है। <laughs> ठीक है, ये आ गया। अब इसके बाद ये सारी कहानी टेबल में दे रखा है, बुक में मैंने ऐसे समझा दिया, फर्क क्या पड़ता है। अब इसके बाद क्या माइनस करेंगे, इसने पेमेंट करा था इस वर्थ के लिए पच्चीस हजार, तो लेस कर देते हैं। इसने पेड इन्वेस्टमेंट किया था कितने का, पच्चीस हजार। तो सर ये पच्चीस अट्ठाईस लग रहा है ना, पच्चीस हजार कितने हो गए, सोलह सौ सड़सठ। क्या आया जी, गुडविल आया। आप मैच कर सकते हैं नई बैलेंस शीट में सोलह। कहानी यहीं पे है सबसे बड़ी लड़ाई। अब देखोगे ना, जब मैं बैलेंस शीट बना रहा हूँ ना, नई वाली बैलेंस शीट बनाऊंगा तो वही उतारा है मैंने बैलेंस शीट, और आपने भी उतारना है। अब बात करते हैं एमआई की। एमआई की कैलकुलेशन कहाँ करें सर, यहाँ कर देते हैं।
एमआई के लिए दिख रहा है जिसको थोड़ा छोटा कर देंगे। एमआई का क्या है? शेयर कैपिटल, रिजर्व और सरप्लस। सर शेयर कैपिटल दस, सर रिजर्व दो दो, प्री वाला रिजर्व भी और सर पोस्ट वाला रिजर्व भी। सर पोस्ट वाला कितना रिजर्व है? और रिजर्व की बात करें तो रिजर्व में भी सर दो दो, प्री वाला रिजर्व भी और पोस्ट वाला रिजर्व भी, सरप्लस सॉरी। तो सर कितने हो गए? दस हजार, ये हो गए एक हजार, ठीक है ना, मैं एक हजार मान रहा हूं, एक रुपये ऊपर नीचे चलेगा, ये दो हजार होगा, ठीक है दो हजार, तो आ गए, तो एम आई आएगा हमारा पंद्रह हजार का। चेक करिए, आपके पास सभी के पास किताब है तो चेक करिए, पंद्रह ही आ रहा है, ठीक है ना। अब बात करते हैं सर holding company के रिजर्व में क्या जुड़ेगा। तो सर प्री वाला तो होल्डिंग कुछ नहीं लेता अपने रिजर्व में, पोस्ट वाला रिजर्व में लेता है। तो holding company जो है ना अपने पोस्ट जब बैलेंस शीट बनाएगा तो अपने रिजर्व में जोड़ेगा। क्या? एक छब्बीस सौ छियासठ और चार हजार टोटल जोड़ लेगा वो छह हजार छह सौ, मैं यहां लिख देता हूं, यही अपने रिजर्व में जोड़ेगा। यहां तक क्लियर है? चाहत अंडरस्टूड रिजर्व एंड डिस्ट्रीब्यूट पांच हजार रुपये स्टार्टिंग। अच्छा चाहत कर रहा डाउट क्लियर कर रहा था, किसी का आएगा चाहत, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, यहां तक क्लियर। अब देखो बैलेंस शीट कितने जल्दी बनेगा, मतलब ये काम आपके एग्जाम में हो सकता है सिर्फ यही पार्ट दे दे और बोले एम आई निकालो, बात खत्म, ये कैलकुलेशन करना है। सर अब इसका कोई शॉर्टकट भी बताओ, इतने लंबे में तो नहीं जा सकते, बुक वाले ने तो चार पांच लाइन में करा है। चलिए शॉर्टकट पे आ जाते हैं, थोड़ा सा शॉर्टकट। आपके सामने देखिए दो चीजें निकालने हैं, एक शेयर कैपिटल है, एक रिजर्व एंड सरप्लस है, दोनों लीजिए आप। सर शेयर कैपिटल के दो हिस्से हो जाएंगे, एक हो गया हमारा बीस हजार और एक हो गया दस हजार। ये कैलकुलेशन तभी कर सकते हो जब आपको बेस क्लियर हो। समझ में आया कैसे हुआ ये? तो ये वाला पार्ट चले जाएगा किसको और ये वाला पार्ट चले जाएगा। अब रिजर्व एंड सरप्लस के दो टुकड़े हो जाएंगे, टोटल कितने थे? छह, और प्लस नौ। अब इसके दो पार्ट कर देंगे हम। अब डायरेक्टली एमआई को चेक करना है तो वो भी कर सकते हैं। दो पार्ट में कर देंगे हम इसको। दो पार्ट में कब करेंगे, क्योंकि एमआई वाले का ना प्री पोस्ट से लेना देना ही नहीं है, समझो बात को। तो एमआई वाले का अगर हम देखें तो रेशियो टू टू थ्री था, पंद्रह को टू टू थ्री में बताओ तो एमआई और एक होल्डिंग, ठीक है। एमआई का बताओ प्री थ्री टू टू में बांटना इसे, हाँ टू टू थ्री में बांटो, ये मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूं। टू इस टू क्या था, टू इस टू थ्री था, टू इस टू थ्री या वन टू इस टू रेशियो बताओ एम आई और इसका। हाँ टू इस टू वन में बांटिए। तो सर एम आई के हिस्से में कितना आएगा पंद्रह में से, तीन, पंद्रह पांच, इसका दस हजार। अब ध्यान से देखिए एम आई एम आई दो जगह है, यहाँ ये एम आई है, ध्यान दीजिएगा एम आई है, मैंने कोई प्री कोई पोस्ट का पंगा नहीं पाला। एम आई में एक ये जाएगा और एक ये जाएगा, खत्म कहानी, आ गया इसका, ठीक है। अब बात कर लेते हैं होल्डिंग की, वैल्यूएशन की। इसके दो पार्ट बांट लीजिए, ठीक है। इसके अंदर दो पार्ट, ये प्री पोस्ट के लिए हकदार है क्योंकि कुछ पार्ट रिजर्व में जुड़ेगा और कुछ पार्ट वैल्यूएशन में जाएगा। इसका प्री पोस्ट की बात करें तो इसमें से आपको पता है कितना रेशियो था। अगर हम बात करें प्री पोस्ट की तो प्री पोस्ट के अंदर ये तो टोटल है। अब टोटल के अंदर से दो हज-, पांच हजार था ना, पांच हजार था और ये पांच हजार दो हिस्से में बट रहा था, एमआई में भी बट रहा था और ये दो में था ना, एक तो होल्डिंग में था और एक सर एमआई वाला तो चला गया, अब बचा होल्डिंग वाला। रेशो क्या था ये दोनों बटने का हमारा, मैं प्री पोस्ट नहीं कह रहा, जो इसमें बटा है इन दोनों में टू इस टू वन में बट गया। अब सर जो ये बचा है दस हजार, इसके अंदर से अगर आप दूसरा रेशो देखो, दूसरा रेशो देखो तो जो रेशो हमारा ये वाला था ना, ये प्री पोस्ट का रेशो ये है जो आपने निकाल लेना है। क्या टू इस टू थ्री, मैंने उल्टा लिख दिया, ये टू फिर थ्री, चलो ये होगा टू इस टू। अब हम क्या करेंगे, इसको टू इस टू थ्री में बांट दो दस हजार को, तो क्या आता है, ये हो गया हमारा प्री, नहीं ये हो गया पोस्ट, और ये हो गया हमारा प्री, यही होगा ना, ये पोस्ट होगा, ये प्री होगा, ये प्री होगा, ये पोस्ट होगा, ठीक है। अब इसने क्या करा, अब इसका देखो ये आ गया पार्ट और ये आ गया पार्ट, इन दोनों को जोड़ो, वैल्यूएशन कितना आ गया छब्बीस छह सौ, और कोई दिक्कत नहीं है, एक, एक रुपए छोड़ो ना ऊपर नीचे तो, तो बीस हजार और छब्बीस छह सौ, छब्बीस छह सौ का सामान मिला और इसने पेमेंट कितने का किया पच्चीस। यहाँ कुछ गड़बड़ लग रही है मुझे, ये रेशियो सही बांटा आपने, चार हजार और छह हजार होगा, नहीं आप रेशियो में सही बांटिए देखिए, हाँ चार हजार, नहीं अभी भी गड़बड़ है, चलो छोड़ो उसको छोड़ते हैं। रिवैल्यूएशन मैं सिर्फ एमआई का बता रहा हूँ शॉर्टकट, एमआई का पता चल गया कैसे निकालते हैं। अगला क्वेश्चन क्योंकि टाइम ज़्यादा नहीं लगाते, अगले क्वेश्चन में मैं इसका भी बता दूंगा शॉर्टकट, क्योंकि ये पूरा ही लेंगे। एमआई का हमेशा क्या करना है, शेयर कैपिटल लिया, रिजर्व एंड सरप्लस लिया, रिजर्व एंड सरप्लस में एमआई वाला पार्ट बांट लो, शेयर कैपिटल में एमआई, दोनों जोड़ो, हमेशा वही होगा एमआई, क्योंकि मेन एमआई निकालने में दिक्कत आएगी आपको, ठीक है ना। चलिए अब बैलेंस शीट पे आ जाते हैं। शेयर कैपिटल के अंदर बैलेंस शीट की बात करें तो शेयर कैपिटल में सर सिर्फ इसी का रहता है जो कि है एक लाख बीस हजार, लिखते हैं सीधा एक लाख बीस हजार। रिजर्व एंड सरप्लस में आया दिक्कत, और सर रिजर्व एंड सरप्लस यहां लिख रहा हूं नोट में, वैसे नोट बनाना चाहिए, आप बनाओगे, मैं यहीं लिख देता हूं। हमारा खुद का रिजर्व एंड सरप्लस कितना था, हमारा था रिजर्व प्लस सरप्लस, दोनों कर रहा हूं, तो रिजर्व क्या था हमारा और सरप्लस क्या था, तो बारह और पंद्रह सैंतीस, और इसमें प्लस कर देंगे। सर प्लस क्या करोगे इसके अंदर, इसका हिस्सा जो निकाला था ये, इसका पोस्ट वाला रिजर्व एंड सरप्लस, तो पोस्ट वाला चार और पोस्ट वाला इसका रिजर्व एंड सरप्लस का दो हजार छह सौ, तो छियासठ सौ, तो ये आ जाएगा हमारा। कहीं बाहर कर दूं क्या इसको, हम्म क्या हो गया ये, मिटा देते हैं पहले से, मैं इसको यहाँ कर रहा हूँ reserve and surplus, reserve and surplus समझ में आ जाएगा। एक तो रिजर्व एक सरप्लस। सर रिजर्व की बात करें तो हमारा खुद का रिजर्व है कितने, पंद्रह पच्चीस, और हमारा जो है सरप्लस वो है बारह।
और सर मैंने कमाया है जो होल्डिंग से, वो देख लेते हैं एक बार। कमाया है होल्डिंग से, एक तो कमाया मैंने ये पोस्ट के बाद चार और एक तेरह सौ नहीं छब्बीस सौ छियासठ पोस्ट में, छब्बीस सौ छियासठ रिजर्व में, छब्बीस सौ छियासठ, और इसमें कितना कमाया था? चार हजार। अब टोटल करिए, ये टोटल करिए कितने होंगे? सत्ताईस छः सौ छियासठ, और ये आ जाएगा टोटल आ गया तिरतालीस हजार छः सौ छियासठ। ये आ जाएगा हमारा नोट नंबर, इसको डाल देते हैं वन, क्योंकि वन तो बनाया नहीं, वन, और ये आ गया तिरतालीस हजार। पहले ये देख लीजिए, इसके बाद एक पॉइंट और आ जाता है एम आई। एम आई किसके अंदर डाले क्वेश्चन होता है, तो स-, हम किस में डालते हैं एम आई को? एम आई हम शेयर कैपिटल के अंदर ही डाल देते हैं अलग से ना। तो आप देखोगे बैलेंस शीट के अंदर कहाँ है प्री पोस्ट, तो शेयर कैपिटल के बाद ही देखो, जैसे शेयर कैपिटल के बाद एम आई का एक कॉलम बनाया है उसने, यानी ठीक है हाँ एम आई, तो मैं इसको एक मिनट थोड़ा नीचे लेके आते हैं इसको। तो यहाँ पे आ जाएगा एक के बाद दो ये, और ये आ जाएगा हमारा एम आई, और जो इसका नाम है ये पड़ जाएगा तीन। बस एक आपको ये ध्यान रखना है, तीन। सर एम आई हमने निकाला था, कितना आया था एम आई हमारा? पंद्रह हजार। डायरेक्ट लिख दो यहाँ पे पंद्रह हजार। अब बात करते हैं ट्रेड पेबल, ये तो जोड़ना है, इसमें तो कुछ था नहीं कॉमन डेट्स वगैरह, तो ट्रेड पेबल कितने जोड़ दिया आपने बीस हजार। और ऑल्दो आप यहाँ पे जोड़ के या नीचे दिखाइए या नोट बनाते जाइए। सर ये आ गया टोटल। अब आ जाते हैं एसेट्स पे। एसेट्स की बात करें पीपीई, तो पीपीई के अंदर हम नोट बना लेते हैं, नोट नंबर दो पीपीई। और देखो पुरानी बैलेंस शीट वाली जो किसने जिसने क्लास देखी है उसको अच्छे से क्लियर होगा कि बनाना कैसे। नंबर वन क्या है हमारे पास? Free hold. नंबर टू क्या है हमारे पास? Lease hold. नंबर थ्री क्या है हमारे पास? प्लांट। यही है। तो अब इसके देख लीजिए क्या क्या है, कितने का फ्री होल्ड? नहीं फ्री होल्ड बताओ, बहत्तर हजार। चलिए लैंड में एक ही दोनों का है, एक का है, एक का पच्चीस, दोनों ही जुड़ेगा ये तो। और प्लांट में दोनों का है तीस हजार प्लस दस हजार, तो यानी चालीस हजार। ये कहाँ लिख दिया मैंने?
प्लांट का लिखना है ना, ठीक है। ये आ गया कितने, एक लाख बासठ हजार। और ये आ गया note number two, one sixty two. Sir इसके अंदर एक पार्ट और आएगा बी, कैसे जोड़ रहे हो आप, कैलकुलेटर पे गलत। कितना आ रहा है, वन सिक्सटी सेवन, तो सिक्सटी सेवन क्यों बोल रहे हो, वन थ्री सेवन है ना, वन थ्री सेवन। सर यहीं पे ना, क्योंकि क्वेश्चन में देखोगे तो क्या निकला था हमारा, तो गुडविल तो जाना चाहिए एसेट्स में, तो यहीं पे आपका इंटेंजिबल एसेट्स आ जाता है बी पार्ट। और कितने का था, सोलह सौ छियासठ मान लो, क्योंकि ऊपर भी छह है तो छह को चलने दो। नॉन करंट इन्वेस्टमेंट अब नहीं रहेगा तो इसे देते हैं हम हटा, ये तो पूरा ही हट गया, ठीक है। अब आ जाते हैं करंट एसेट्स। इन्वेंट्री बताइए इक्कीस, सही से जोड़ना है आपने। T R, cash and cash equivalent, अब कैलकुलेट करिए बस। और ये, ये बन गया। तो आप देखेंगे यहाँ पे मेहनत कम है और इनफैक्ट इसके अंदर कुछ है ही नहीं। Sir ratio two is to three ही था ना, उसको छोड़ते हैं, नो फोटो नो, अच्छा नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो इसके अंदर ये वाला पार्ट ना आप देखोगे, जितने भी बच्चे देख रहे हैं, चाहे यूट्यूब पे देख रहे हैं, चाहे आपका एप्लीकेशन पे भी है, चल ही रहा है लाइव क्लास तो पूछ ही रहे हैं, और जो ऑफलाइन भी बैठे हैं, मेहनत इसमें नहीं है। अगर आपको एग्जामिनर दे दे दो चीजें तो समझ जाइए आपको एग्जामिनर ने वरदान दे दिया, एक ये, और क्योंकि पीछे इतना सारा क्या करा है, दो ही चीज तो निकाला है और तो कुछ निकाला ही नहीं। आप देखो अगर पीछे तो बस यही दो चीज में हमने माथा मारी लगाई गया और बाकी किसी एसेट्स में तो कुछ करा ही नहीं है सर, वही जोड़ दिया हमने बस, जो भी देखो। तो ये दो चीजें एग्जामिनर लगता है आपको देगा नहीं देगा, यही चीजें पूछेगा। जिसमें एमआई का मैंने बताया, एमआई का और भी मैं बता दूँगा शॉर्टकट कैसे निकालेंगे ये। अब एक क्वेश्चन इसमें है कि लॉसेस से रिलेटेड, सातवां क्वेश्चन है लॉस से रिलेटेड।
आ, मैंने जो पहले डाउट पूछा था वो भी, हाँ लॉस से रिलेटेड उसी की बात कर रहा हूँ। लॉस में क्या होगा, जैसे आप ध्यान दीजिएगा, मैं लॉस का एक बार पॉइंट बता दूं फिर आप ट्राई करना लॉस का। जैसे मान लो यहां पे प्रॉफिट है, ठीक है, और दो तरीके से लॉसेस हो सकता है, या तो क्वेश्चन में एग्जामिनर क्या कर दे, यहीं पे आपको लॉस दे दे, या तो यहीं लॉस दे देगा, या कहेगा जो पुराना है ना हमारा प्री वाला, सर प्री वाला जो है वो तो है लॉस और ये वाला हो गया प्रॉफिट। समझो बात को, मैं पहले वाले पॉइंट की बात कर रहा हूं आपसे। हो सकता है सीधा ऊपर लॉस दे रखा हो, नीचे कोई बातें ना कहो, तो ऊपर लॉस दे रखा है तो जैसे प्रॉफिट को हम डिस्ट्रीब्यूट करते थे लॉसेस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। हम होल्डिंग का पॉइंट निकालने के लिए क्या करते थे, जैसे बीस हजार था और हमने प्रॉफिट को ऐड करा फिर वैल्यूएशन निकाला। यहां पे क्या करेंगे, बीस हजार और प्रॉफिट को क्या करेंगे माइनस और फिर वैल्यूएशन निकालेंगे। होल्डिंग का वैल्यूएशन तो मेन निकालना होता है ना, ये मैं इसकी बात कर रहा हूं। पहले हमने क्या करा, इक्विटी रिजर्व सरप्लस, ये इतने का और इतना पेमेंट किया, इतना गुडविल। लेकिन लॉस होता तो ये रिजर्व सरप्लस होता ही नहीं, सरप्लस माइनस में होता तो इसका क्या हो जाता हमारा 20 माइनस में 2 18 और दिए 25, तो बाकी क्या आएगा, जो भी आएगा गुडविल। अगर लॉस कहां पे गिवन हो सर, लॉस अगर गिवन हो यहां, लेकिन सर लॉस यहां दिया ही नहीं, ध्यान दीजिएगा। इसने कहा कि इस क्वेश्चन में पांच हजार रुपए का लॉस है, इसी क्वेश्चन को मान लो लॉस है ये, तो ये कौन से लॉस है, प्री, प्री का ही है, ये कौन सा लॉस है हमारा। और यहां पे जो दे रखा है आपको ये टोटल है, दोनों है। इसका मतलब सर इस पांच हजार के लॉस को रिकवर करने के बाद आपने छह हजार और नौ हजार कमाया है, तो आपका पोस्ट का प्रॉफिट पता है क्या होगा बताओ। पहले आप लॉस में बैठे थे और नई बैलेंस शीट में प्रॉफिट, मतलब कि कुछ दिनों के बाद बैलेंस शीट में प्रॉफिट दिख रहा है, तो आपका जो पोस्ट का प्रॉफिट होगा ना वो छह और नौ पंद्रह है और प्लस पांच हजार भी करोगे तो यानी आपका जो प्रॉफिट होगा वो बीस हजार होगा। पहले इस बात को समझो, क्योंकि पांच हजार पुराने वाले रिकवरी किए होंगे, वो भी तो कमाया, उसके बाद बोल रहे पंद्रह और कमाए हैं तो बीस, तो बीस हजार जो है वो क्या होगा, सारा का सारा पोस्ट का प्रॉफिट होगा। और सर प्री का क्या होगा, लॉस होगा। कितना लॉस होगा, तो प्री वाले के केस में वैसे डिस्ट्रीब्यूशन करोगे जैसे सिखाया है, और पोस्ट वाले केस में उसी प्रॉफिट का वैसे ही डिस्ट्रीब्यूशन करोगे, और वैल्यूएशन का तरीका वैसे ही रहेगा। समझ में आया कैसे करना है? तो एक बार ट्राई जरूर करना। एक बच्चे का डाउट था, पहले राघव से पूछ भी लेते हैं क्या क्लियर हुआ कैसे करना है। और इनफैक्ट इस क्वेश्चन में जो मैं बात कर रहा हूं ना, छठे में के बाद सातवें क्वेश्चन में वही चीजें मेंशन होगा शायद। एडजस्टमेंट में लॉस दे रखा होगा, ऊपर प्रॉफिट होगा शायद, ठीक है ना।
सर आप कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया, क्या holding company की ओल्ड वीडियो देखकर स्टडी? हाँ ओल्ड वीडियो नहीं, होल्डिंग की नहीं है, मैंने इसलिए छोड़ा हुआ है उसके अंदर कि अगर होल्डिंग का कोई बच्चा जल्दी जल्दी करना चाहता है तो कर सकता है। तो जो जो टॉपिक्स मैं डालता जाऊंगा पुरानी डिलीट करके ये अपलोड मारता जाऊंगा, इसलिए नहीं हटाया मैंने। एडजस्टमेंट सेम ही है। जो राघव है बताइए, अगर डाउट है तो आप बताइए राघव, क्लियर है? सीएफएस का टेस्ट, हाँ सुमित एक बार ना आपने जो सीएफएस का था ना वो ग्रुप में डाल देना इमेज सॉल्यूशन जो आपने किया था। हाँ तो अभी आ जाएगा राघव आपके पास, और राघव नहीं सुमित आपके पास आ जाएगा। क्लियर है यहां तक? तो आज हमने एक क्वेश्चन किया, होमवर्क में आपका रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन के साथ साथ इनफैक्ट मैं क्वेश्चन एट भी आपको होमवर्क में दे रहा हूं, क्योंकि कॉमन डेट्स है, कॉमन ट्रांजैक्शन है, हम एडजस्टमेंट में कर चुके हैं। और एट के साथ साथ क्वेश्चन मैं नाइन भी आपको दे रहा हूं, बस नाइन तक ट्राई करना है आपको। कल सुबह सात बजे, क्यों सात बजे तो रख रहे थे हम, कल फाइनल का टेस्ट का बोला था ना, तो कल सुबह सात बजे अगर क्लास रखते हैं हम, एक बार मैं क्वेश्चन हम मैंने पहले ही अपलोड किया हुआ है, आप देख लेना, उसी में जो पीडीएफ है उसमें अपलोड किया हुआ है एप्लीकेशन के अंदर।